हेलो फ्रेंड्स, हमारा चल रहा था क्लास 12th का अनसोल्ड के क्वेश्चन आंसर। लास्ट वीडियोस में हमने 4 क्वेश्चन कवर कर लिए थे, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो आज का हमारा क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि बुद्धि लब्धि किसे कहते हैं, IQ level. ठीक, बुद्धि लब्धि किसे कहते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन आपको 1 मार्क्स में देगा तो सिर्फ डेफिनेशन आएगी कि बुद्धि लब्धि की डेफिनेशन लिखिए या फिर बुद्धि लब्धि किसे कहते हैं। लेकिन जब ये क्वेश्चन 3 नंबर में आता है तो वो इसके साथ एक एग्जाम्पल ऐड कर देता है। जैसे इस क्वेश्चन में करा है कि एक 6 वर्ष की वास्तविक आयु, वास्तविक आयु मीन्स रियल एज, ठीक, एक 6 वर्ष की वास्तविक आयु वाले बच्चे की मानसिक आयु, मेंटल एज जिसे बोलते हैं, 10 ईयर है, तो उसकी IQ level बताइए। अगर देखो कभी कभी वो 1 मार्क्स में अगर ये क्वेश्चन देगा तो सिर्फ डेफिनेशन पूछेगा बुद्धि लब्धि की, लेकिन ज़रूरी नहीं है वो क्वेश्चन में अपनी तरफ से एग्जाम्पल ऐड करके दे। वो कभी कभी ये भी दे सकता है कि बुद्धि लब्धि किसे कहते हैं और एक एग्जाम्पल के द्वारा दर्शाइए। तो आपको कोई से भी एज का एग्जाम्पल ले लेना है और IQ level क्या है शो करके दिखा देना है। और इस क्वेश्चन में पहले से दिया है कि 6 वर्ष की आयु का बच्चा है और जिसकी मेंटल एज कितनी है उसकी 10 ईयर। वास्तविक आयु मीन्स रियल एज, जैसे उस बच्चे की रियल एज कितनी हो गई 6 वर्ष। और मेंटल एज इसे कहते हैं कि जैसे कोई पर्सन है, जैसे ये 6 ईयर की लड़की या लड़का होगा, ये 10 साल की उम्र तक का सोच सकता है। जितना मतलब कोई 10 साल का पर्सन सोचता है उतना ही ये 6 वर्ष का बच्चा है सोच रहा है, तो उसकी क्या कहलाएगी, मेंटल एज कहलाएगी। जिस लेवल तक, जिस एज के लेवल तक हम सोच सकते हैं वो हमारी मेंटल एज कहलाती है। ठीक है, तो जो बच्चा है वो 6 वर्ष का है, लेकिन उसकी मेंटल एज कितनी दी है, 10 साल दी है, और इसका हमें IQ level बताना है। ठीक, तो पहले मैं आपको डेफिनेशन बता देती हूँ IQ की। IQ किसी मनुष्य या शिशु, मतलब किसी भी ह्यूमन की या बच्चे की मानसिक आयु, मेंटल एज को वास्तविक आयु से डिवाइड माने भाग कर देने पर तथा 100 से गुणा मल्टीप्लाई करने पर जो संख्या आती है उसे IQ या बुद्धि भागफल कहते हैं। वो कभी कभी आपको बुद्धि लब्धि ना लिखकर यह भी दे सकता है कि बुद्धि भागफल बताइए। ठीक है, तो इसका दूसरा नाम ही बुद्धि भागफल है। तो मतलब किसी भी मानसिक आयु, ठीक, मेंटल एज को जब हम डिवाइड करेंगे रियल एज से, इसका फॉर्मूला है देखो IQ equals to mental age, MA से शो करते हैं और रियल एज को RA से शो करते हैं। ठीक, तो mental age upon real age into 100, ये क्या है, IQ level निकालने का फॉर्मूला है। इसमें करना क्या है, जो मेंटल एज मीन्स जिस एज तक कोई भी पर्सन सोच सकता है, ठीक, तो मेंटल एज को डिवाइड किससे करेंगे, जो उस पर्सन की रियल एज होगी और उसकी 100 से गुणा कर देंगे। ठीक, तो हमें अपने एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग करना है कि जो क्वेश्चन में पूछा गया है। तो मेंटल एज कितनी दी थी, 10 वर्ष, तो हमने ऊपर लिख दिया 10। ठीक, और रियल एज कितनी थी उस बच्चे की कि एक 6 वर्ष, ठीक, 6 वर्ष एज थी और 10 ईयर क्या थी मेंटल एज। तो मेंटल एज की जगह हमने लिख दिया 10 और मेंटल एज की जगह लिख दिया हमने 10 और रियल एज की जगह हमने लिख दिया 6 और इंटू 100। जब इसे कैलकुलेशन करी तो हमारा IQ level आया 16.6। अब मैंने लिख दिया यहाँ सर्वबुद्धिमानी। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारा जो भी आंसर आएगा उसका हम पता कैसे करेंगे कि ये सर्वबुद्धिमानी होगा, मीन्स बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट होगा, मूर्ख होगा, कैसा होगा। तो इसके लिए मैं आपको एक टेबल दे रही हूँ, आपको ये टेबल याद करनी होगी, ठीक है। तो इस टेबल में देखो अकॉर्डिंग टू IQ, मैंने टेबल, अगर आपने टेबल याद नहीं करी तो फिर आप आंसर में वहाँ लिख के नहीं आ पाओगे कि सर्वबुद्धिमानी है या फिर क्या है, ठीक। तो मैं आपको बता देती हूँ, ये जो नंबर्स हैं आपको ये याद करने हैं। मूर्ख व्यक्ति मतलब जो फुलिश होते हैं उन, अगर आपका IQ level 0 से 24 के बीच आ रहा है तो वो उसके आगे आपको क्या लिख देना है, मूर्ख लिख देना है। 25 से 49 आ रहा है तो परम मूर्ख, ठीक। 50 से 69 आ रहा है तो क्षीण मूर्ख मीन्स कम, ठीक। और 70 से 79 आ रहा है तो क्या सामान्य है। 80 से 89 आ रहा है तो भी साधारण, ठीक। और जो अगर आपका 110 से, ये याद रखो जितना कम आएगा उतना ज़्यादा मूर्ख, ठीक। और जितना ज़्यादा आएगा, जैसे यहाँ पे 110 से 119 है तो इंटेलिजेंट वर्ड का यूज़ हुआ, ठीक, वो इंटेलिजेंट हुआ। ऊपर देखो ये इतना, ये 0 से 24 सबसे कम था तो यहाँ हमने फुलिश यूज़ किया, मूर्ख को फुलिश बोलते हैं, ठीक। तो जितनी जितनी संख्या बढ़ती जाएगी आप ध्यान देना कि इंटेलिजेंस जो है वो बढ़ती जाएगी। अब देखो 110 से 139, यहाँ 119 था, यहाँ 139 हुआ तो अति बुद्धिमानी, ठीक है। और 140 और उससे अधिक, मतलब आपका 140 या फिर उससे अधिक आया तो वो सबसे ज़्यादा सर्वबुद्धिमानी होगा, ठीक, सर्वबुद्धिमानी। तो आपको IQ level निकालने के लिए तब भी आएगा, तो उसके लिए आपको एक टेबल याद करनी है। वो आपको कोई सा भी एग्जाम्पल दे सकता है, जैसे इसमें दिया था 6 वर्ष की लड़की थी या लड़का जो भी, ठीक है, और मानसिक आयु उसकी दे दी थी 10 साल। इसकी जगह वो कोई भी डिजिट चेंज करके दे सकता है। और आपको इस क्वेश्चन को या फिर इस न्यूमेरिकल को पक्के से करना है तो आप अपने फ्रेंड्स का अपना निकाल के देखना IQ level, तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा भी आएगा और आपका ये क्वेश्चन पक्का भी हो जाएगा, ठीक। और अब अगर बाई चांस ये क्वेश्चन 3 नंबर में आया कि बुद्धि लब्धि किसे कहते हैं, पर ये एग्जाम्पल नहीं जोड़ा, तो आप फिर भी ये एग्जाम्पल, ये एग्ज़ाम में आपको ये नहीं बना के आनी, ये सिर्फ मैंने आपको याद करने के लिए दी है। एग्ज़ाम में आपको ये टेबल नहीं बना के आनी, एग्ज़ाम में सिर्फ IQ level जितना आएगा यहाँ पे ही छोड़ देना है। एग्जाम्पल आए या ना आए, लेकिन आपको एक फॉर्मूला और एक एग्जाम्पल करके ज़रूर दिखाना है, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.